सभी को जय हिंद। मैं नितिन निकोडे स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने YouTube channel mission NCC the way of success में।
आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले एनसीसी एंट्रेंस टेस्ट के बारे में। देखिएगा, बहुत सारे स्टूडेंट 2021 में एनसीसी में भर्ती होना चाहते हैं, लेकिन उन सभी को यह नहीं पता है कि एनसीसी के एंट्रेंस टेस्ट में किस तरह के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। तो उसका आज हम एक मॉडल क्वेश्चन पेपर जो है डिस्कस करने वाले। जब भी आप एनसीसी में भर्ती होने जाते हो तो सबसे पहले आप सभी को एक फिजिकल टेस्ट देना होता है, जिसमें आपकी हाइट नापी जाती है, आपका वेट काउंट किया जाता है, आपको रनिंग, आपकी रनिंग होती है, आपका सीटअप्स, पुशअप्स, ये सारी फिजिकल एक्टिविटीज आपको एनसीसी के फिजिकल टेस्ट में कराई जाती है। उसके बाद में आपको एक एनसीसी का एंट्रेंस टेस्ट देना देना होता है। तो एनसीसी एंट्रेंस टेस्ट में किस तरह के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं उसका हम आज एक मॉडल क्वेश्चन पेपर डिस्कस करने वाले हैं, जो कि NCC entrance test model question paper five होने वाला है। अब आप में से बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट हैं जिन्होंने NCC entrance test model question paper part one, part two, part three, part four इन वीडियोस को नहीं देखा है। तो अगर आप सभी को वो सारी वीडियोस देखना है तो मैंने एक प्लेलिस्ट बनाई है। प्लेलिस्ट का जो नाम है NCC Entrance Test 2021, इस तरीके से मैंने एक प्लेलिस्ट बनाई है। इस प्लेलिस्ट का जो लिंक है आप सभी को नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। आप सभी नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो सबसे पहला लिंक होगा वो इसी प्लेलिस्ट का होगा, उसके ऊपर क्लिक करके आप इस प्लेलिस्ट में एंटर कर सकते हो। और अगर एक बार आप इस प्लेलिस्ट में चले जाते हो तो आपको वहां पे सारी वीडियोस मिल जाएगी और वहां पे आप पूरी सीरीज, सीरीज से आप वहां पे वीडियोस देख सकते हो। ठीक है, चलिए तो बिल्कुल आज का जो हमारा ये वीडियो हम स्टार्ट करेंगे। तो इससे पहले आप सभी को बता दूं कि ये पीडीएफ आप सभी के लिए फ्री है और वीडियो के लास्ट में मैं आप सभी को बताने वाला हूं कि आप सभी इस पीडीएफ को कैसे डाउनलोड करोगे। तो वीडियो सिर्फ 10 मिनट का होने वाला है, तो वीडियो लास्ट तक जरूर देखिए और वीडियो के लास्ट में आप सभी को इस पीडीएफ आप कैसे, इस पीडीएफ को आप कैसे डाउनलोड करोगे उसके बारे में भी बताने वाला हूं। तो चलिए बिल्कुल आज का जो हमारा वीडियो स्टार्ट करेंगे, NCC entrance test model question paper part five. ठीक है, तो देखिएगा जब भी आप Exam देने जाते हो तो आपको एक घंटे का समय मिलता है और इसके जो मैक्सिमम मार्क्स होते हैं वो 50 मार्क होते हैं और इसमें जो क्वेश्चंस आपसे पूछे जाएंगे वो होंगे 25 क्वेश्चन। ठीक है, तो 25 क्वेश्चन यानी कि एक क्वेश्चन आपका 2 मार्क्स का होगा, इस बात को भी आप याद रखेंगे। उससे पहले एक बात आप सभी को क्लियर करा दूं, अगर देखिएगा एनसीसी का जो एंट्रेंस टेस्ट होता है वो बिल्कुल उसमें बेसिक क्वेश्चन पूछे जाते हैं, कोई ज्यादा डिफिकल्ट क्वेश्चन नहीं होते, बिल्कुल आसान क्वेश्चन होते हैं, आप आराम से उस एंट्रेंस टेस्ट को आप क्लियर कर पाओगे। ठीक है, देखिएगा कई बार क्या होता है, अगर जब आप एनसीसी भर्ती के समय में जब जाते हो तो ज्यादा अगर कंपटीशन नहीं होता है तो आपका ये एनसीसी एंट्रेंस टेस्ट भी आपको नहीं देना होता है, आपका डायरेक्ट सिलेक्शन हो जाता है। लेकिन अगर बच्चे ज्यादा होंगे तो आपको एनसीसी का एंट्रेंस टेस्ट का Exam देना होगा। ठीक है, अगर बच्चे मान लो भर्ती के समय में अगर बच्चे बहुत कम होते हैं तो आपको एनसीसी एंट्रेंस टेस्ट को देने की जरूरत नहीं है, लेकिन बच्चे अगर ज्यादा होते हैं तो आपको एनसीसी का एंट्रेंस टेस्ट आपको देना पड़ेगा। ठीक है, चलिए, तो इसमें किस तरह के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, बिल्कुल मॉडल क्वेश्चन पेपर हम देखने वाले हैं। भारतीय सिनेमा के जनक कौन है? तो बिल्कुल भारतीय सिनेमा के जनक कौन है? तो दादा साहब फाल्के। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में डाक व्यवस्था शुरू करने वाले ब्रिटिश गवर्नर जनरल कौन थे? तो लॉर्ड डलहौजी, ठीक है। तो भारत में डाक व्यवस्था शुरू करने वाले ब्रिटिश गवर्नर कौन थे? तो लॉर्ड डलहौजी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में शिक्षा क्या है भैया? तो भारत में शिक्षा जो एक मूलभूत अधिकार है, ठीक है, भारत में शिक्षा एक मूलभूत अधिकार है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत के तीसरे राष्ट्रपति कौन थे? तो जिनका जिन जिनका अपने कार्यकाल में ही निधन हुआ था, ठीक है। तो भारत के तीसरे राष्ट्रपति कौन थे और जिनका अपने कार्यकाल में ही निधन हुआ था? तो डॉक्टर जाकिर हुसैन साहब थे। कौन थे? तो डॉक्टर जाकिर हुसैन साहब। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत का राष्ट्रीय ध्वज नियम कब से लागू कर दिया? तो भारत का राष्ट्रीय ध्वज नियम कब से लागू किया गया? तो 2002 से। कब से? तो 2002 से। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कौन सा नदी दक्षिण भारत की गंगा कहलाती है? तो कौन सी जो नदी है वो दक्षिण भारत की गंगा कहलाती है? तो गोदावरी जो है, गोदावरी रिवर जो है वो दक्षिण भारत की गंगा कहलाती है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, ग्लोब पर कर्क रेखा भारत के कितने राज्यों से होकर गुजरती है? तो आठ राज्यों से होकर गुजरती है। कितने? तो आठ राज्यों से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के निम्न में से निम्न में से किस राज्यों में पुरुषों की संख्या स्त्रियों से कम है? तो केरल में, ठीक है, केरल में जो है पुरुषों की संख्या जो है स्त्रियों की संख्या से क्या है? तो कम है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में सबसे ऊंचा बांध भाखड़ा किस नदी पर बना हुआ है? किस नदी पर बना है भाखड़ा? भाखड़ा बांध जो है वो सतलज नदी पे। कौन से? तो सतलुज नदी पे बना है, इस बात को याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत की पहली आयरन स्टील कंपनी कहां स्थित है? तो भारत की पहली आयरन स्टील जो है वो जमशेदपुर में स्थित है। कहां पे? आयरन स्टील कंपनी कहां पर स्थित थी? आ, तो जमशेदपुर में। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत का कौन सा राज्य शक्कर का कटोरा कहलाता है? तो शक्कर का कटोरा कौन सा राज्य कहलाता है भारत का? तो उत्तर प्रदेश, ठीक है। चलिए, क्योंकि गन्ना जो है सबसे ज्यादा यूपी में ही उगाया जाता है, तो इसलिए गन्ना यूपी जो है वो शक्कर का कटोरा कहला का यूपी उत्तर प्रदेश को जो है वो शक्कर का कटोरा कहलाया जाता है। चलिए उसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत का एकमात्र स्थान जहां पे टीन पाया जाता है, तो कौन सा स्थान है? तो हजारीबाग, ठीक है, जहां पर टीन पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वह नदी घाटी जिसे भारत की रूल के नाम से जानते हैं, ठीक है, आ, आपको बताना है कि वह नदी घाटी जिसे भारत की रूर के नाम से भी पुकारा जाता है, तो किस नदी को हम भारत के रूर के नाम से जानते हैं? तो दामोदर नदी को, ठीक है, दामोदर नदी को जो है हम रूर, भारत का रूर के नाम से भी पुकारा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में किस राज्यों को भारत का खाद्यान्न भंडार के रूप से जाना जाता है? तो भारत के किस राज्यों को भारत के खाद्यान्न भंडार के रूप से जाना जाता है? तो पंजाब से, पंजाब राज्य को जो है खाद्यान्न भंडार के रूप से जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शांति घाटी कहां पर स्थित है? तो शांति घाटी जो है वो केरल में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शांत घाटी केरल में स्थित है। ओके, शांति नहीं शांत घाटी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मदुरै कहां पर है? तो भैया मदुरै जो है वो तमिलनाडु में, ठीक है, मदुरै एक शहर है जो कि तमिलनाडु में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय वानस्पतिक सर्वेक्षण का मुख्यालय कहां पर स्थित है? ठीक है, भारतीय वनस्पतिक वनस्पति सर्वेक्षण का मुख्यालय कहां पर स्थित है? तो लखनऊ में। कहां पे? तो लखनऊ में। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत में ऊर्जा का सर्वाधिक महत्वपूर्ण स्रोत क्या है? तो कोयला है। चलिए अगला क्वेश्चन बात करेंगे, राष्ट्रीय विज्ञान दिवस कब मनाया जाता है? 28 फरवरी को राष्ट्रीय विज्ञान दिवस मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में समुद्री तट रेखा वाले राज्यों की संख्या कितनी है? तो 9 है। कितनी है? तो भारत में समुद्री तट रेखा वाले राज्यों की संख्या कितनी है? तो 9 है। चलिए अब बात करेंगे, अगर आप सभी इस पीडीएफ को डाउनलोड करना चाहते हो तो देखिएगा मैंने टेलीग्राम में जो है टेलीग्राम चैनल का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया है, तो आप सभी उस टेलीग्राम चैनल पे एक बार विजिट करिए और वहां पे टेलीग्राम चैनल पे जाइए और इस पीडीएफ को मैंने टेलीग्राम चैनल पे अपलोड किया है, वहां से आप इस पीडीएफ को डाउनलोड कर पाओगे। ठीक है, वहां से बिल्कुल आसान है, मैंने अपलोड कर दिया है, आप जाए टेलीग्राम चैनल पे, वहां से पीडीएफ डाउनलोड करिए और अच्छे से इस पीडीएफ की एक दो बार प्रैक्टिस करिए। चलिए, और एक बात मैं आप सभी को बता दूं, देखिएगा मेरा एक नया चैनल है नितिन निकोड़े व्लॉग्स। अगर आप व्लॉगिंग देखना पसंद करते हो, अगर आप एडवेंचर एनसीसी एडवेंचर देखना पसंद करते हो, एडवेंचर के बारे में जानना चाहते हो, तो एक मेरा ब्लॉगिंग चैनल है, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने लिंक दिया हुआ है नितिन निकोड़े व्लॉग्स, आप उस चैनल के ऊपर क्लिक करके आप एक बार उस चैनल को जरूर चेकआउट करिए। ठीक है, ताकि अभी जो है मैं व्लॉगिंग के वीडियो ज्यादा बना रहा हूं, तो बिल्कुल आपको मेरे लाइफस्टाइल के बारे में जानने का मौका मिलेगा। आप व्लॉगिंग चैनल को भी आप चेकआउट कर सकते हो। चलिए नेक्स्ट, भारत की मुख्य भूमि की दक्षिणी नोक, ठीक है, भारत की मुख्य भूमि का जो दक्षिणी नोक है वो क्या है? तो केप केमोरिन। क्या है? तो केप केमोरिन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का सबसे दक्षिणी बिंदु क्या है? ठीक है, तो दक्षिणी बिंदु क्या है? तो इंदिरा पॉइंट है। भारत का दक्षिणी बिंदु क्या है? तो इंदिरा पॉइंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत और चीन के बीच में कौन सी रेखा सीमा निर्धारित करने की कार्य करती है? ठीक है, भारत और चीन के बीच में जो एक सीमा रेखा है तो उसे क्या नाम से जानते हैं? तो मैकमोहन रेखा के नाम से जानते हैं। ठीक है, भारत और चीन के बीच में जो एक रेखा होती है सीमा रेखा, उसे हम मैकमोहन के नाम से जानते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत और पाकिस्तान को विभाजित करने वाली रेखा को किस नाम से जानते हैं? तो रेड क्लिफ। ठीक है, रेड क्लिफ रेखा के नाम से जानते हैं, ठीक है। भारत और पाकिस्तान के बीच में जो एक सीमा रेखा है उसे हम रेड क्लिफ रेखा के नाम से जानते हैं। भारत की सबसे लंबी स्थलीय सीमा किस देश के साथ लगी है, ठीक है। भारत की सबसे लंबी स्थलीय सीमा जो है वह किस देश के साथ लगी है, तो बांग्लादेश के साथ। किस देश के साथ, तो बांग्लादेश के साथ लगी है। तो इसी तरह के से बेसिक क्वेश्चन, इससे भी ज्यादा बेसिक क्वेश्चन आपको तो लगा होगा ये थोड़ा सा डिफिकल्ट क्वेश्चन होंगे, लेकिन इससे भी ज्यादा बेसिक क्वेश्चन आपके एग्जाम में एनसीसी के एंट्रेंस टेस्ट में पूछे जाते हैं, ठीक है। तो इसलिए घबराने वाली कोई बात नहीं है, आप आपका एनसीसी का एंट्रेंस टेस्ट आराम से क्लियर कर पाओगे। अगर आप सभी को वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो एक बार लाइक कर दीजिए जरूर, ठीक है, और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि आप सभी को ना इसी तरीके से एनसीसी की नोटिफिकेशन कब निकलती है, एनसीसी एंट्रेंस टेस्ट में किस तरीके से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, सारी एनसीसी के रिलेटेड सारी इंफॉर्मेशन आपको इस चैनल के ऊपर मिलती रहेगी। इसलिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए। देखिएगा आज के NCC Entrance Test में मैंने आप सभी को 25 क्वेश्चन पूछे थे, ठीक है। 25 में से आपके कितने क्वेश्चन सही आए आप मुझे जल्दी से कमेंट बॉक्स में बता दो कि इन क्वेश्चन में से आपके कितने क्वेश्चन आपके सही है, तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में जल्दी से बता दीजिए, ठीक है। तो और आप मेरे ब्लॉगिंग चैनल को भी बिल्कुल एक बार चेकआउट कर सकते हो। वैसे तो हमारी डेली रात को 8 बजे क्लास चलती है, लेकिन अभी मैं तो ब्लॉगिंग के लिए मैं थोड़ा सा दूर आ चुका हूँ, ठीक है। सातपुड़ा रेंज आपको पता होगा जो कि नंदुरबार में स्थित है, सातपुड़ा रेंज के ऊपर मैं हूं, इसलिए आप ब्लॉगिंग चैनल को एक बार चेकआउट करिए, वहां पे आपको वीडियोस भी अच्छी मिलती रहेगी। तो चलिए बिल्कुल मिलते हैं बिल्कुल नेक्स्ट वाली क्लास में, और आप हमारे हमारे साथ इंस्टाग्राम पे भी जुड़ सकते हैं, इंस्टाग्राम का लिंक भी मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। तो बिल्कुल मिलते हैं नेक्स्ट वाली क्लास में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय सायोनारा अलविदा। आपका कीमती समय का वीडियो देखने के लिए शुक्रिया। मिलता हूं दोस्तों अगले वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।
हम सब भारतीय हैं।